वाक्षी के द्वारा बताए गए कोई भी विचार वाक्षी के संस्तापक की व्यक्तिकत सोच है। इन विचारों को किसी भी सरकारी एवं गैर सरकारी संस्तान द्वारा प्रमानित नहीं किया गया है। कृपया विचारों को अमल में लाने से पहले अपने नजदी की चिकिस्सक से परामश अवश्य लें भारत बंदे मात्रम अगर कुछ चीज उपलब नहीं हो पाती तो आप हमें बताएं हम आपको भिजवाएंगे तो तामे के बर्तन में जिसमें रात बच आंदी का सिक्का रहा था उसको थोड़ा घरम करिए गुंगुना करके अराम से बैटकर सुबा सुबा खाली पेट पीजिये क्या गर्मी के अंदर गरम पानी पीना चाहिए बिल्कुल पीना चाहिए सुबा उठते ही अगर थोड़ा गुनगुना या गरम पानी पिएंगे तो गले के लिए बहुत अच्छा है बहुत ज़दा गर्मियां हो जाती है तब शायद नॉर्मल पानी चल सकता है उसके बाद में जब आपने पानी पिया पानी पीने के बाद फ्रेश होने के लिए फ्रेश होके जब आप आए तो आपका पेट बिल्कुल खाली है ये सबसे अच्छा समय होता है जब बॉड़ी की इम्मिनिटी को आपको बिल्ड करना चाहिए कोई ना कोई औशदी आपको शरी में डालनी चाहिए औशदी का सबसे अच्छा तरीका क्या है गर्मियों के अंदर उप्योग में लेकर आए नोनी जूस कम से कम धेड़ दो महीना तो जरूर पीजिए दुनिया के सबसे ताकतवर सबसे बड़ी एंटियों के रूप में है जिस घर के अंदर गर्मियों अगर आप धेड़ दो महीना लेंगे तो आपको यह थकावट होने के चांसे बहुत कम हो जाएंगे नोनी जूस हम उन लोगों के और एकमेंड नहीं करते जिनको थोड़ी डायबिटीज है अगर डायबिटीज नहीं है वैसे आप थोड़ा बहुत कोई भी मतलब दिक्कत ह उसमें कोई नहीं अगर डायबिटीज नहीं है तो आप नोनी जूस को अवश्य लीजिए और अब मार्च के बाद में तो आप बिल्कुर शुडू करना कर सकते हैं वन उफ बेस्ट एंटी ऑक्सिडेंट्स के साथ में नोनी फ्रूट अवैलबल होता है तो आप यह जूस ले सकते हैं अगर आप नोनी नहीं लेना चाहते हैं किसी वरसे या देड़ दो महीने आपने पी लिया अब आप चाते हुई दूसरा जूस किया पी सकते हैं तो आमला गिलोय ऑमला और गिलोय दोनों का कॉंबिनेशन जो है वो पीना शुडू कर यह गर्मियों के अंदर आ आमला गिलोई जून तक निपता ले बरसातों के आने से जस्ट पहले फिर बरसातों के अंदर आपको चेंज कर दिया जाएगा तो ये जूस अच्छा है इन दोनों के अलावा कोई और जूस पीना चाते हैं तो कल पहम रिख जूस बाक्षी पे अवैलेबल होता है इसमें क्य आप से हाठ जोड़कर निवेदन है चाहे हम कितना भी अच्छा उतपाद आपको खिला दें अगर आप नियमित व्यायाम नहीं करते हैं चाहे थोड़ा करिए लेकिन करिए जरूर अगर व्यायाम आप नहीं करेंगे तो शरीर को निरोग के रखना आपके लिए बहुत मु लोगों के लिए रिकमेंडिड है कि वो ड्राइफ रूट का यूज़ करें अब आप कहेंगे गर्मियों में ड्राइफ रूट कैसे यूज़ करना है वाक्षी नूट्रिशन शेख के हिसाब से तो वाक्षी नूट्रिशन शेक कैसे बनेगा रात को जब ताम परतन बसोई म डालिए, mix करिए, तो क्या बन गया, चटनी, थोड़ा सा वही पानी जिसमें भिगो है ता उसको डालेंगे तो क्या बनेगा, शेक, सुबा नाश्टे में शेक पी सकते हैं, गर्मियों में शेक इसलिए भी अच्छा है, क्योंकि कई बार सुबा सुबा गर्मियों में भूकी लगती है, आपको ये लगेगा कि गर्मी जब बहुत जाद है तब भूक लगनी रहे और शरीक और नाश्टा करने का मन नहीं है, लाइट नाश्टा करना है, तो ये ड्राइफरूट शेक अकेला ही काफी है, इसको पीकर आप अपने जॉब पर जा सकते हैं, तो ड्राइफ फ्रूट शेक पी लिया, लेकिन इसके साथ में क्या कुछ और अच्छा खा सकता हूँ, याद रखिए का सीजनल फ्रूट्स, गर्मियों के अंदर आने वाले जितने भी सीजनल फ्रूट्स हैं, सेव है, संत्रा है, मौसंबी है, कीनु है, कुछ भी आपको जो ये सारी अच्छा करने के सबसे पहले फ्रूट्स खाईए, फ्रूट्स अगर आपने खा लिये, ड्राइ फ्रूट का शेक पी लिया, अब आपको लगता है कि मुझे भूक लग रही है, अब भूक के अंदर वैसे तो आप रोटी डाल चावल खा सकते हैं, रोटी अगर खाएंगे आठा जो है, वो किस चीज का बना हो, दो आठे, एक जौंग का और एक जवार का, इन दोनों आठो को मिक्स कर लो, 50% जौंग का आठा, 50% जवार का अठा, गर्मियों के लिए सबसे बेस्ट रोटी बनेगी है, जो व्यक्ती गर्मियों में जौं और जवार का सेवन करेगा गेहूं से दूर रहेगा उसकी रोटी भी बहुत ताकतवर बनेगी और शरीर के लिए अत्यंतलाब धायक बनेगी तो जोंके आटे के और जवार के आटे का उपयोग करिए जोंके दलिये का जवार के दलिये का उपयोग करिए जितना हो सके गर्मियों में आपके शरी के चाहिए अगर नाश्टे में आपको लगता है कि नहीं मेरे को रोटी डाल चावल नहीं मुझे कुछ और हलका चाहिए तो उपमा हो गए आपके पास में आपके पाशा हो गया पोहा के अंदर आप रेड राइस पोहा को ट्राई कर सकते हो जैसे हम नॉर्मल पोहा कहते हो वो सफेद चावल से बनता है वैसे ही लाल चावल से रेढ राइस पुहा बनता है सफेद चावल के मुकाभले कहीं ओना बना जादा नियूट्रीशियस होता है एंटि-ऊक्षिन जादा होते हैं तो आप इसका रेढ राइस पुहा का जो है वह उप्योग कर सकते हैं आपको लगता है इसके अलावा क्या अच्छा हो सकता है, मिलेट का दलिया बना सकते हैं, मिलेट का चीला बना सकते हैं, तो या तो मिलेट की दलिया खिचडी बना लीजे, अना आज को डालिए जैसे नॉर्मल दलिया बनता है, वैसे मिलेट का बनाईए, मिलेट में कौन-कौ मिलेट्स को अगर भिगो देंगे रात बर और सुबह उटकर ग्राइंडर में डालेंगे और घुमाएंगे तो बैटर बन जाएगा इससे चीला बना सकते हैं तो मिलेट्स का उपयोग यह हो सकता है मिलेट्स बहुत अच्छे हैं तो नाष्टे के लिए आपको बहुत सारी ऑ बाक्षी के पास अवैलेबल होता है इसके साथ में फॉक्स्टे मिलेट्स को आप दूद के साथ मिक्स करके बच्चों को दे सकते हैं यह बहुत अच्छा प्रोड़क्ट है जिसकी रिपिटिट पच्छी हमारे पास अच्छी बनने लगी उसका क्या है इसके अंदर क्या है सारे के सारे जैसे आपके ड्राइफ रूट्स हो गए जो आपकी डाले हो गई जो आपके मिलेट्स हो गई इन सबको आपने रोस्ट करके जो है पाउडर करके और आपने दे रिया अब इसको जब आप पानी के साथ में पकाएंगे तो आपका एक तरह करना सेमी सॉलिड फ् इक्सिस का नाम है और ये आपकी तयार हो गई तो सुभा के नाश्टे के लिए मैंने आपको काफी एंपल ऑप्शन्स दी हैं जो जिन में से आप चूज कर सकते हैं और इस तरीके से अपने नाश्टे को अच्छा कर सकते हैं हेवी नाश्टा करना चाहिए तो रोटी कैसे बनेगी लाइट नाश्टे के अंदर क्या क्या ओप्शन्स है वो मैंने आपको बता दिये इसके बाद में हम अगर आते हैं अभी सुभा जो है आप अगर काम पर जाते हैं तो काम पर जाते हुए बहुत जादा चिंता क्या है अ चाहरे के ओपर रोज वाटर लगाएंगे चेहरा ताजा रहेगा ठकान कम होगी और जो चेहरे के ओपर लाइवनेस है वो जादा अच्छी रहेगी कई बच्चों को गर्मियों के अंदर एकने बढ़ जाता है तो उनको क्या करना चाहिए उनको यह करना चाहिए कि कि आपको पता है केमिकल बेस फेस वाश है और गैनिक फेस वाश है वह आप यूज कर सकते हैं आप कहींगे सूरज की रोशनी में बचने के लिए हमें संस्क्रीन अच्छी चाहिए संस्क्रीन बहुत जादा रेकमेंड नहीं करते हमारा परसनल रेकमेंडेशन यह है कि आप को मजार में केलामीन लोशन मिल जाता है मेरा अच्छा अच्छा ब्रेंट छो तो डी काम को धाले कि अच्या अच्छा अच्छा ब्रेंट आता है कि sunscreen मुझे अच्छी quality का चाहिए तो यह available रहती है वाक्षी के पास में आपको लगता है चेहरे पे हमने face wash किया वैसे तो हमारा face wash यूज करने के बाद में dryness होती ही नहीं है तो कोई problem नहीं है usually तो face wash करिए गुलाब जल लगाईए और आपका चेहरा जो है तैयार है हलका सा sunscreen अगर लगा रहे हैं डर्मो काम लगा रहे हैं तो आप सीधा काम पर जा सकते हैं तो यह तरीका है जिससे आप अपने चेहरे को इस समय पर ध्यान लग सकते हैं पिर भी आपको लगे दिन में कभी dryness या कुछ है तो face cream भी available है लेकिन गर्मों में face cream की इतनी ज़रूत पड़ेगी नहीं तो उसको आप देख सकते हैं तो यह आपके काम पर आप अपने office में पहुंच गए अब आपको दुबारा कुछ खाने पीने के लिए चाहिए तो क्या है fruits अगर सुबा खाई है तो अब दिन में समय मिले तो salad खाईए याद रखे है का गर्मी में क्या है आप बहुत वदा खाना नहीं खा पाएंगे you need to take more of fluids और उसके साथ साथ में आप जितना सलाहत जितना fruit खाएंगे उतना आपके शरी के लिए अच्छा है एक तो बैठे बैठे वजन घटेगा उपर से आपके शरीर के अंदर energy levels बहुत हाई रहेंगे तो fruits और salads को प्रात्मिक्ता दीजिए खासकर गर्मियों के अंदर ऐसा मेरा personally मानना है इसके अलावा दिन में अगर आपको चाहिए अब दिन में कैए suppose कि जो office में या घर है अब आपको पीने के लिए बहुत अच्छी चीज चाहिए तो गर्मी में पीने के लिए सबसे पहली चीज क्या है ग्यारा बारा एक वज़े के आसफास देशी घाएं के दूद की चाहिए अगर ये चाहिए प्योर मिल जाती है तो भहिया इससे अच्छा मृत नहीं है गर्मी में जरूर पीजिए आप कहते हैं छाच किसी वज़े से नहीं लेके जा पा रहा पी नहीं पा रहा तो क्या है दूसरे रूप में आती है कांजी ये कांजी सेप्टेंबर तक अवेलबल है फर्मेंटे ड्रिंक है मैंने प्रोबाइटिक्स के उपर बनाई ये बहुत अच्छी चीज है आप थोड़ा सा डालिए पानी के साथ में इसको मिक्स करिए ये डारेक्ट भी आप इसको पी सकते है गट के लिए आपके पेट की हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है जैसे चाच फाइदा करती है प्रोबाइटिक के रूप में वैसे कांजी हो गई आप कहते हैं कांजी अवेलिबल नहीं है तो क्या चीज है तकरासव बहुत अच्छी चीज है चाच को ही फर्मेंट किया जाता है साथ-अर दिनों तकरासव बनाया जाता है एक दो ढकन डाली आधा किलास पानी में पी लीजिए तो बबर तीन चाट ड्रिंक्स बता चुका हूँ चाच बता सकता हूँ कांजी बता चुका हूँ आपको तकरासव बता चुका हूँ ये तीनों चीजे पी सकते हैं फ्रूट जूस जो है वो दिन में पी जीए बारा बज़े से जो दो तीन बज़े का समय इसके अंदर पी जीए इनको इनको जूस में लिक्विड डाइट जो है वो अपनी बढ़ महसूस होगी इतनी अच्छी चीज है तो आप क्या ये शर्बत पी सकते हैं गर्मियों के अंदर और गर्मियों में खाने के लिए दुपैर के समय में अगर आपको लगता है आमले का मुरबबा अगर खाना चाहिए नाश्ते में खाना चाहिए सुबह खाली पेट तो आमले इसके बारे में एक चम्मच पानी के अंदर इसको थोड़ा भीगो के रखना पड़ता है अगर आदा घंटा भीगा रहने दीजिए उसके बाद में बस थोड़ी सी या तो खान डाल लीजिए नमक डाल लीजिए पानी के साथ मिक्स करिए और पी जाईए इतना ठंडा होता है शरीर की गर्मी को पूरा खीच लेता है अगर आपको लगता है कि पेट में गर्मी हो रही है मुझे बहुत जादा गर्मी है तो याद रखेगा गर्मियों में एक गोंद कतीरा आपकी चाल के आप पी लोएंगे तो शरीर में एकदम ठंड़क देगी कम है आपको लगे शर्बत के फॉर्म में लेना चाते तो चंदन के शर्बत भी गर्मियों में अवैलेबल रहेंगे इसका भी आप लाब उठा सकते हैं नहीं तो जितने शर्बत वाक्षी पे मिलेंगे सभी मिश्री के अंदर बने हुए हैं तो बहुत जादा ठंड़क शरीर के अंदर देते हैं तो पीने लाइक जितनी चीजा हैं वो सारो मैंने आपको बताई जो आप सारी की सारी यूज़ कर सकते हैं अगर घर में खाना बनेगा गर्मियों में तो कौन से दो तेल अच्छे हैं एक तो हो गया mustard oil सरसो का तेल और एक हो गया सूरज मुखी का तेल sunflower oil तो तेल कहीं तरह के होते हैं लेकिन mustard और sunflower oil के अंदर maximum cooking आप करेंगे गर्मियों में तो आपके लिए हो लाब दायक रहेगी आपको लगता है इसके अलावा जो है हमें शाम के समय पर रात के समय पर दूद पीना है तो बच्चों को दूद के अंदर गर्मियों के अंदर क्या चीज़ हम आड़ करके दे सकते हैं अगर आपके बच्चों को बॉन वीटा होलिक्स इन सब की आदत पढ़ गई है तो तुरंत वहां से शिफ्ट हो के आप कापर वीटा की तरफ आजाएं कापर वीटा क के अंदर किसी भी तरह की आटिफिशल शुगर्स यह प्रिजर्वेटर्स केमिकल्स यह सब नहीं ड़े हुए तो कापर वीटा का दो चमच आप दूद में आड़ करेंगे तो एक तरह का नैच्रल बॉन वीटा होलिक्स बन गया कापर वीटा हम उन बच्चों को रेकमेंड दल जाएगा घर्मियों के अंदर इलाइची का थोड़ा पाउडर दल जाएगा घर्मियों के अंदर गुलकंध दूद के साथ में आप डालिए और शेक मना लीजिए ग्राइंडर के अंदर तो इस बी आपको किसी और्गैनिक स्टोर से मिल जाएगा तो स्पैसिक अब बच्चों के साथ किया तो वहां से मूव कर जाएगे गुलकंध पर आजाएगे सौंफ पर आजाएगे इलाइची के उपर आजाएगे जो शर्बत हमारे पास हैं गुलाब के शर्बत अवेलबल है इनको डाल लीजिए इनको दूद के साथ में मिक्स करके आप इस तर अच्छे से दूद के साथ में शेक करिए और इसको जो है आप वी प्योग में लेकर आ सकते हैं तो यह जादा तर प्रोट्स हैं जिनके बारे में हम बात करना चाते थे एक हिंगाश्टक चूरने गर्मियों में मदद करेगा पेट में गैस एकदम बन जाती है आपको लगत हिंगाश्टक चूरन आपको मदद करेगा हिंगाश्टक चूरन का एक चमच आप गुंगुने पानी के साथ में अगर पी लेंगे तो आपके लिए अत्यंत यह लावदायक से धोगा इसके बाद में गर्वियों में एक और समस्या आती हुआती है मच्छों के लिए आपको इसका थोड़ा सा तेल डाली है थोड़ा सा कपूर डाल दी है और जला दीजिए जो उसकी फ्यूम्स होगी आपके घर के अंदर मच्छों को रखने में दूर करेगी दूर रखने में मदद करेगी आपके हां मशीन होती है गुड़नाइट वगएरा की उसमें आप लगा द होती है लेकिन इसलिए देना जरूर है क्योंकि इस दुनिया के सबसे अच्छे मल्टी विटाइमिन मल्टी विंडर्स के अंदर यह काम करता है डील करता है तो बहुत बहुत सबजियां है फ्रूट्स हैं आप चाहने के बाद भी इतना नहीं खा सकते तो शेरी में कैल्शि तरीके से आपके घर को इन सारी चीजों से बचाने में मदद करती है कैमिकल पोटेंशल को जितना कम रखेंगे उतना आपके लिए गर्मियों में लाबदायक होगा अच्छा अन खाये बच्छी बहतरीन चीज़े खाये वो चीज़े खाये जिन में कैमिकल पोटेंशल कम हो हमाई तरह से कोशिश है हम विश्व का पूरे देश का बहतरीन अन इन गर्मियों में आप तक पचाने की कोशिश करेंगे इसी के साथ भारत बंदे मातरम